आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सैम्यल टेलर कॉलरेज की एक फेमस पोयम दी राइम आफ एंशेंट मैरिनर एसी में हमारी ये पोयम दी राइम आफ एंशेंट मैरिनर को भी पबलिश किया गया था ये पोयम एक लिरिकल बैलेड है अब बैलेड एक ऐसी पोयम होती है जिसमें कोई ड्रामेटिक इंसिडेंट या फिर कोई स्टोरी को म्यूजिकल फॉर्म में पेश किया जाता है यानि कि जो बैलेड होती है वो गाई जाती है तो इसलिए इसका नाम भी है ता राइम आफ एंशेंट मैरिनर यानि कि एंशेंट मैरिनर अपनी स्टोरी किसी को बचाना चाह रहा है मैरिनर मतलब सेलर यानि कि वो लोग जो सीई वोयजिस पे जाते थे तो इस पोईम का जो नारेटर है एंशेंट मैरिनर वो बूड़ा हो चुका है और वो अपनी स्टोरी किसी को सुनाना चाह रहा है ये एस्टी कॉलरेज की लॉंगेस्ट पोईम है जिसको कि सेवन उसको कवर करें अगर आप लोग UGC net की तयारी कर रहे हो या फिर लिट्रेचर के फील्ड से रिलेटर को और एक्जाम की तयारी कर रहे हो तो ये पोईम आपके लिए मस्ट है तो आईए इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो पहले स्टेंजास में बताया गया है कि थ्री यंग मैन एक वेडिंग पार्टी को अटेंड करने जा रहे होते हैं और उनमें से एक को एंशेट मैरिनर रोक लेता है और वो यंग मैन उसकी ग्रे बियर्ड और उसकी आइस को देखकर काफी अट्रेक्ट हो जाता है तो वो उससे पूछता है कि तुमने मुझे रोका जो कि इंजॉय कर रहे हैं अब वो मैरिनर अपने वीक हाथों से उसका हाथ पकड़ लेता है और अपनी स्टोरी सुनाना स्टार्ट कर देता है कि एक बार की बात है हमारी शिप हुआ करती थी लेकिन वो अपना हाथ उससे छुड़वा लेता है और उसे ग्रे बियर्ड जाता है एक थ्री यर्ज के बच्चे जैसे उसकी स्टोरी सुनना स्टार्ट कर देता है तो अब मैरिनर बताता है कि हमारी शिप वोईज के लिए रेडी थी और हारबर पर बहुत सारे लोग आए हुए थे उन्हें सी ओफ करने हारबर बोलते हैं पोर्ट को और आगे बोलता ह कि ऐसे हमारी शिप सेल करना स्टार्ट कर देती है और ऐसे hills, mountains, lighthouse, church सब पीछे रह जाती है और वो लोग आगे बढ़ जाती है तो अब वो लोग देखती है कि sunrise left की तरफ हो रहा है जिसका मतलब वो लोग south की तरफ जा रहे हैं इतने बड़े समुद्र में उन्हें लगता है कि सूरज यहां से उपता है और यहीं पर छिप जाता है, sun ऐसे ही सारा दिन चमकता रहता है और फिर उनके right side होकर छिप जाता है, अब उन्हें ऐसा लग रहा है कि sun day by day और ऊचा होता जा रहा है, इसका मतलब है कि वो लोग अब equator की तरफ जा रहे हैं, जहां पर sun 90 degree के angle पर होता है, बिल्कुल ऊपर, ship पे जो poles लगे होते हैं, उनको बोलते हैं mast and उनके mast के बिल्कुल ऊपर था sun, तो वो young man mariner की story तो सुन रहा है, लेकिन साथ ही bride groom के घर से आ रही music की आवाज सुन कर, उसका mind divert भी हो जाता है, वो सोचने लग जाता है कि bride जरूर hall में आ गई होगी and वो एक rose जैसे beautiful लग रही होगी, जो उसके आसपास musicians and singers होंगे, वो musical instruments के साथ साथ अपने सिर को भी जोर जोर से हिला रहे होंगे, वो भी उस party को attend करना चाहा रहा था, लेकिन mariner ने उसे ऐसा hypnotize कर रखा था, कि वो चाहा कर भी नहीं उठ सकता था and वो फिर से उसकी story सुनन start कर देता है, तो अब mariner बताता है कि समुद्र में तुफान आ गया था, यानि कि इसी storm, तो उसने इस storm को एक बड़े से bird के साथ compare किया है, जो कि अपने wing से ship पे attack कर रहा था, और ये storm इतना powerful था कि उनके ship को south की तरफ धकेल दिया था, और इनके ship का जो front part था, वो bent हो गया और वो पानी में डूब रहा था, इस ship के हालत ऐसी थी, जैसे इसके पीछे कोई दुश्मन पढ़ा हो, four means दुश्मन, और ये अपनी जान बचाने के लिए भाग रहा है, और भागते भागते ये bend हो गया है, और ऐसे फिर उनके ship south pole पहुंच जाती है, जहां पर उन्हें ब उन्हें दूर दूर तक कोई भी animal या फिर human beings नहीं दिख रहे थे, जब ice में cracks पढ़ते थे, या फिर ice टूट कर नीचे गिरती थी, sea में, तो ऐसी आवाज ही सुनती थी, जैसे कि एक person को सुनती है, जब उसे चक्कर आते है, sound का मतलब है faint होना या fits, तो आगे वो बताता है कि जब वो लोग अकेली थे, उनके आस पास कोई नहीं था, तो उनके पास एक albatros आता है, जो कि एक sea bird होता है, इस fog में उस bird का आना, यानि कि एक उमीद का आना माना गया, और वो लोग उसे एक pure soul मानने लगे, जो बाकी sailors होते हैं, वो उसे देखकर बहुत खुश होते हैं और उसे खाना भी offer करते हैं, वो bird उस ship के आस पास गोल गोल घोमने लगता है, तो अब एक iceberg तूटता है, और उसके तूटने से एक thundering sound आती है, तो अब sailors उस बर्फ में से अपनी ship को जैसे तैसे निकाल लेते हैं, और साथ ही south wind भी चलने लग जाती है, और उनकी ship अच्छ पे भी जाकर बैठता है, और इन सब activities को वो nine days continue रखता है, और white fog से उन्हें हलका हलका moon भी दिखने लगा है, तो अब ancient mariner बोलता बोलता एकदम से रुक जाता है, लेकिन जो wedding guest होता है, जो उसकी story सुन रहा है, वो जानना चाहता है कि आगे क्या हुआ, तो वो god से pre-bी करता है कि ancient mariner को god इनके दुश्मन से बचाए रखे, फिर वो उससे पूछता है कि तुम मितने terrified क्यों लग रहे हो, तो mariner बोलता है कि मैंने अपने crossbow से उस albatross को मार दिया था, तो ऐसे यहाँ पर first part खतम हो जाता है, अब हम पढ़ते है second part, तो अब ancient mariner उसे बताता है कि अब weather थोड़ा change होने लगा था, सूरज भी निकल आया था, हाला कि अभी भी वो mist में छिपा हुआ था, मतलब इतना clear नहीं दिखता था, उनके right side से sunrise होता था and left side में sunset हो जाता था, तो अब हवा भी अच्छी चलने लगी थी, लेकिन वो bird उनके पास नहीं आता था, ना कुछ खा के लिए उसे condemn भी करती है, कि वो एक lucky bird था and उसके ही आने से अच्छी हवा भी चलने लगी थी and हम लोग भी यहां से easily निकल पाए थे, लेकिन अब क्या होता है, कि sun और भी ज्यादा चमकने लग जाता है, वो God के, यानि कि Jesus Christ के sacred head जितना चमकने लग जाता है, तो इससे क्य होता है, कि जो दूसरे mariners होती है, वो अपनी opinion change कर लेती है, अब वो कहती है, कि mariner ने उस bird को मार कर अच्छा किया, क्योंकि उसकी ही वज़े से उन्हें fog and mist का सामना करना पड़ा था, वो एक unlucky bird था, तो अब फिर breeze चल रही है, breeze मतलब हवा and वो लोग बहुत ही आराम से आग कर रही है, तो अब वो हवा एकदम से रुक जाती है and उनके ship भी वही पर रुक जाती है and वहाँ पे पूरी stillness थी, silence थी and वो sailor एक दूसरे से बात करती है, तभी वो silence टूपती है, वहाँ पे इतनी गर्मी थी कि आसमान भी ऐसे लग रहा था, जैसे copper जल रही हो, sun भी पू चर में कोई चीज मूव नहीं करती, वैसे उनके इधर उधर सिर्फ पानी ही पानी था and इतनी heat के वज़े से उनके ship के borders पे crack आना start हो गए थी, वो shrink होना start हो गए थी, उनके इधर उधर तो बहुत पानी था, लेकिन पीने के लिए उनके पास एक बून भी पानी नहीं बच चा था, उनके ship भी अब घड़ी-घड़ी गलने लगी थी और उन्हें वहाँ पे ugly creatures भी दिखने लगे थे, जो कि sea surface पे crawl कर रहे थी, ये बहुत ugly and horrible scene था, इसलिए वो Jesus Christ को याद करते हैं, तो उन sailors को बहुत सारी रातें ऐसे ही गुजारने पड़ती हैं, वो बहुत torture होते ह sea में कुछ ऐसी चीजे हैं, जो रात को चमकती हैं, और ये चमकती हुई चीजे ऐसे लगती हैं, जैसे कोई witch अपने oil को burn कर रहा है, और उसमें green, blue and white lights निकलती हैं, कुछ sailors को तो ऐसा सपना भी आता है, कि कोई spirit उन्हें पिछले 9 दिनों से follow कर रही है, वो albatross की death का बदला लेना चाहती है, तो अब प्यास की वज़े से उन sailors की tongue पूरी तरह सूख चुकी है, root तक, वो कुछ भी बोल नहीं पा रहे है, ऐसा लग रहा है, जैसे उनके गले में कुछ फस गया हो, suit का मतलब यहां पर है, जैसे उनके गले में कोई धुआ फस गया हो, वो sailors कुछ बोल तो नहीं पा रहे थे, लेकिन उनके gestures and looks से ऐसे ही लग रहा था, कि वो उस mariner को ही अपने इस हालत के लिए blame कर रही हो, तो अब वो अपने गले में पहना हुआ cross निकाल देती है, और उस dead Albert cross को ही अपने गले में लटका लेती है, as a punishment for his evil deeds, तो यहां पर इस poem का second part भी हो जात है खातम, next video में हम इस poem को ही continue करेंगे, तब तक के लिए take care and see you in the next video.